नमस्कार साथियों, तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल rbse induce classes में। देखिए साथियों, अब तक जो है हमने 17.1 जो है वो अच्छे से डिस्कस कर ली है और 17.1 में जो है वो कौन-कौन से महत्वपूर्ण सवाल थे उनके बारे में भी जो है हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया है, वो भी जो है मैंने आपको बता लिया है, तो आपको जो है वो समझ में आ गए होंगे। ठीक है दोस्तों, तो आज जो है इस वीडियो में हम 17.2 डिस्कस करेंगे। अब 17.1 जो है उसमें हमने पढ़ा था समांतर माध्य और 17.2 में भी हम क्या पढ़ेंगे, समांतर माध्य। लेकिन 17.1 और 17.2 में जो है वो डिफरेंस, जो अंतर है वो क्या है कि 17.1 में हमने समांतर माध्य औसत ऐसे जनरली पढ़ा था, लेकिन 17.2 में जो है हम जो समांतर माध्य पढ़ेंगे वो कौन सा वाला होगा, बारंबारता बंटन सारणी वाला। कौन सा, बारंबारता बंटन सारणी। अब इस तरीके के जो है वो सवाल कैसे होते हैं उनके बारे में जो है हम इस 17.2 में पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, 17.2 में हम ये वाली जो है सवाल जितने भी होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। अब इसके लिए भी जो है अलग से आपका फॉर्मूला होगा। ठीक है दोस्तों, अब अलग सा फॉर्मूला जो है वो मैं आपको पहले ही लिखवा लेता हूँ, वो क्या है पहले आप एक बार लिख लीजिए, इसके बाद मैं आपको जो है वो अच्छे से बताऊँगा। देखिए इस तरीके की जो भी बारंबारता बंटन सारणी होती है ना, उसके लिए जो है वो फॉर्मूला आपका क्या होता है। देखिए समांतर माध्य, समांतर माध्य सॉरी समांतर माध्य एक्स बार इज, देखिए एक्स के ऊपर जो लिखी होती है उसे हम बोलते हैं X bar is equal to sigma, इससे हम जो है क्या बोलते हैं सिग्मा। ठीक है दोस्तों, जो टेढ़ा एम है इसे हम बोलते हैं sigma F dot X upon sigma F. ठीक है दोस्तों, क्या है sigma F dot X upon sigma F. यह जो समांतर माध्य का फॉर्मूला है इसे एक बार लिख लीजिए आप। इसके बाद मैं इस पूरे की जो है आप इसका पोस्टमार्टम करके मैं आपको पूरा बताऊंगा कि इसमें जो है सिग्मा का क्या मतलब है, एफ डॉट एक्स का क्या मतलब है और सिग्मा एफ क्या है। ठीक है दोस्तों, एक बार आप जो है इसे लिख लीजिए। अब देखिए दोस्तों, हम सवाल चालू करें। 17.2 का सबसे पहला सवाल जो है वो आपको इस बोर्ड पर दिख रहा होगा। अब देखिए दोस्तों, 17.2 का सबसे पहला सवाल जो है आपको दिख गया होगा। अब ये जो है सबसे पहले सवाल है तो मैं इसे उतार लेता हूँ। देखिए क्या इससे बोल रखा है, इस सवाल में जो है आपको एक सारणी दे रखी है, वो क्या है, देखिए एक्स दे रखा है और आपको क्या दे रखा है, एफ दे रखा है। ठीक है दोस्तों, एक्स और एफ में क्या क्या दे रखा है, देखिए 3, इसके बाद आपको 5 दे रखा है, इसके बाद आपको दे रखा है 8 और 11। ठीक है दोस्तों, यह सवाल जो है आपको, ये मान जो आपको दे रखे हैं, यहाँ पे है एफ में 2, 4, 5 और 3, यह जो है आपको सवाल में मान दे रखे हैं। अब देखिए दोस्तों, इस तरीके के सवालों को करना कैसे है, किस तरीके से हल करना है, वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। अब देखिए दोस्तों, ये जो आपको सारणी दिख रही है ना, इसे जो है हम क्या बोलते हैं, बारंबारता बंटन सारणी। इस सारणी को हम क्या बोलते हैं, बारंबारता, बारंबारता बंटन सारणी। ठीक है दोस्तों, बारंबारता बंटन सारणी। और इस सवाल के ऊपर इन इन तरीके की जो सारणी होती है इस तरीके की, इनके ऊपर जितने भी सवालों को हल करने का जो तरीका होता है वो जो है हम यहाँ पे पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, अब ये बारंबारता बंटन सारणी क्या होती है ये तो जो है आपको समझ में आ चुका है। अब इसको जो है हम हल कैसे करते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, इस तरीके के जब भी आपको सवाल दिखे ना तो सबसे पहले तो देखिए दोस्तों आप एफ का मान लिख लीजिए, सॉरी सबसे पहले तो आप एक्स का मान लिख लीजिए। ये आपने लिख लिया, इस तरीके से मैं आप बनाता हूँ। ये आपका एक्स का मान, इसके बाद एफ का मान ये है और ये है आपका एफ डॉट एक्स। ठीक है दोस्तों, पहले एफ का मान लिख लीजिए, इसके बाद एफ डॉट एक्स क्या है मैं ये बताता हूँ। देखिए एक्स का मान क्या है तीन, इसके बाद पाँच, इसके बाद क्या है आठ और ग्यारह। ये आपने एक्स का मान लिख लिया। अब एफ का मान लिख लीजिए। एफ का मान क्या है दो, चार, पाँच और तीन। ठीक है दोस्तों, यह जो है आपने लिख लिया। अब f और x इन दोनों का गुणा कर लीजिए, f डॉट x। ये जो आपको पॉइंट जैसा एक दिख रहा है ना, ये पॉइंट ना होकर ये क्या है आपका डॉट है। इसे जो है हम गुणा, डॉट का मतलब क्या होता है गुणा, कि ये f और x का क्या है गुणा। ठीक है दोस्तों, तो इन दोनों का आप गुणा करके लिख लीजिए। तीन और दो, तीन और दो का गुणा किया छः आ गए, पाँच और चार का गुणा किया बीस आ गए, आठ और पाँच का गुणा किया आठ पंजे चालीस, चालीस आ गए, और ग्यारह और तीन का गुणा किया तो तैंतीस आ गए। ठीक है दोस्तों, ये आपने लिख लिया। अब आप जो है वापस आ, आ जाइए आपके समांतर माध्य का जो फॉर्मूला था वो पर। ठीक है दोस्तों, वो क्या था देखिए दोस्तों, चूंकि समांतर माध्य एक्स बार क्या है, X bar is equal to sigma F dot X upon sigma F. ठीक है दोस्तों, यही था ना। अब इसमें सिग्मा का मतलब देखिए, सिग्मा आपको जो है यह जो है आपका जो ऐसा निशान दिख रहा है ना, टेढ़ा लेटा हुआ है एम, इसे हम बोलते हैं क्या सिग्मा। अब इस सिग्मा का मतलब जो है, यदि आपको जानते हो तो अच्छी बात है, लेकिन सिग्मा का मतलब क्या होता है कि हम जैसे कि बोलते हैं ना हिंदी में कि इसको जोड़ करना है या इसका योग, तो योग और जोड़ का गणित में जब हम मतलब ढूंढने जाते हैं ना, तो उस गणित में हम योग या जोड़ को हम गणित में क्या लिखते हैं सिग्मा। और इस सिग्मा का निशान जो है वो ये कुछ इस तरीके का है। मतलब सिंपल सी बात है, सिग्मा का मतलब क्या है जोड़। अब देखिए दोस्तों, सिग्मा एफ डॉट एक्स लिखा है, इसका मतलब एफ डॉट एक्स जितना भी मान आए ना उसका जोड़। यहाँ पे है सिग्मा एफ, सिग्मा एफ का मतलब जो भी एफ के मान आए ना उन सभी का योग जो है वो क्या होगा आपका सिग्मा एफ। ठीक है दोस्तों, समझ में आ चुका होगा। तो आप जो है एक बार इसे जोड़ लीजिए। तो आप जब आप जब जब आपने इसे जोड़ा तो आपके पास जो है वो क्या मान आया, देखिए हम जोड़ के देखते हैं। तो जब आप इसने जोड़ा है तो आपके पास मान आया है, देखिए हम जोड़ लेते हैं छब्बीस सौ छः, सॉरी बीस और छः जो है कितना हो गया छब्बीस, छब्बीस सौ चालीस कितना हो गए छियासठ। ठीक है दोस्तों, छियासठ और तैंतीस कितना हो गया, देखिए छियासठ में तीन जोड़े तो सिक्सटी नाइन सिक्सटी नाइन और तीस जो है कितना हो गया नाइन्टी नाइन। तो यहाँ पे जो है नाइन्टी नाइन आ गए। अभी नाइन्टी नाइन जो निन्यानवे आया है ना वो क्या है आपका सिग्मा एफ एक्स, मतलब एफ डॉट एक्स है ना, इस पूरे का जोड़ जो है वो निन्यानवे, मतलब ये है आपका इन सभी का जोड़, मतलब सिग्मा एफ एक्स। इसके बाद से आपका जो है एफ का मान कितना आ गया, देखिए दो और चार छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह और तीन जो है कितना हो गया चौदह। ठीक है दोस्तों, तो ये चौदह जो है आपका क्या है सिग्मा एफ, चौदह क्या है आपका सिग्मा एफ। तो सिग्मा एफ का मान जो है आपके पास चौदह आ गया है। बस आपको अब कुछ नहीं करना है, अब आपको करना है एक्स बार समांतर माध्य इज इक्वल टू, समांतर माध्य को हम एक्स बार से लिखते हैं, समांतर माध्य is equal to sigma F X. Sigma F X कितना है निन्यानवे बटे आपका कितना है चौदह। ठीक है दोस्तों, यह जो है आपका काम हो गया है। तो इस तरीके से जो है आपको एक्स बार का मान, समांतर माध्य का मान बारंबारता बंटन सारणी से निकालना है। और जब आपको सवाल पूछे जाए ना तो ये वाला सवाल जो आपको देखा होगा ये उतारना नहीं है, डायरेक्टली जो है आपको इस तरह के कुछ सारणी बनाने हैं, वो बना के जो है आपको इस पेज के नीचे, ये मैंने यहाँ पे साइड में लिखता हूँ, इस पेज के नीचे ही काम करना है। अब निन्यानवे में आप चौदह को भाग दे दोगे तो समथिंग देखिए दोस्तों कितना आ जाएगा आपका छः सौ चौबीस और छः सात आठ, यहाँ पे सात और चार सौ के अट्ठाईस और सात, समथिंग जो है आपका सेवन पॉइंट फाइव का समथिंग आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, सेवन पॉइंट फाइव के समथिंग आए। आप जो है भाग दे देना, लेकिन एग्जैक्ट मान शायद सेवन पॉइंट फाइव ही है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से जो है आपको X bar sigma sorry X bar का मान, समांतर माध्य का मान जो है आपको निकालना है। बात समझ में आ चुके होगी किस तरीके से इस, इस तरीके के सवालों को करना है। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल ईजी है, बहुत ही आसान है, आप जो है आसानी से इसे हल कर सकते हैं। एक बार इसे उतार लीजिए, इसके बाद जो है हम आगे हल करते हैं। अब आगे हल करेंगे, देखिए दोस्तों इसके बाद दूसरा सवाल है, सेम इसके जैसा ही है, कुछ फर्क नहीं है। यहाँ पे जो मान दे रखे ना वो अलग है, तो इसको जो है आपको खुद को करना है, ये आपका होमवर्क है। और होमवर्क का मतलब आप समझ रहे होंगे कि होमवर्क का मतलब होमवर्क होता है, मतलब आपको इसे करना है हल, हल करके जो है क्या आंसर आता है वो कमेंट बॉक्स में लिखना है, जिससे जो है मुझे पता चलेगा कि आपने होमवर्क किया है या नहीं है और कितनों ने किया है। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ चुकी होगी। अब दूसरा सवाल हो गया, इसका जो है मैं आपको जो सवाल है वो कौन सा सवाल है वो, वो जो मैं आपको जो है वो दिखा दूंगा, या तो अभी दिख रहा होगा या फिर जो है मैं साथ साथ आपको सभी सवाल जो जो होमवर्क है वो आपको साथ साथ दिखा दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका दूसरा सवाल तो हो गया। अब तीसरे सवाल पे जाते हैं। अब तीसरा सवाल कर लेते हैं, क्योंकि तीसरा सवाल है तो इसके जैसे ही, लेकिन इसमें कुछ थोड़ा अलग है, इसमें थोड़े पॉइंट वाले जोड़ बाकी है, जोड़ बाकी गुना पा गए, तो वो जो है हम करेंगे। देखिए तीसरा सवाल आपको पहले तो दिख रहा होगा। अब तीसरे सवाल में क्या करते हैं, मैं जो है तीसरा सवाल उतारूंगा नहीं, डायरेक्ट हम इसे हल करेंगे। तो तीसरे सवाल की बात करूँ मैं तो देखिए दोस्तों तीसरा सवाल क्या है, मैं एक बार उतार लेता हूँ। एक्स का मान आपको दे रखा है इसके बाद एफ का मान भी आपको जो है वो दे रखा है। ठीक है दोस्तों, एक्स का मान क्या दे रखा है, पॉइंट एक। इसके बाद एफ का मान कितना दे रहा है, सॉरी पॉइंट दो, इसके बाद पॉइंट तीन, इसके बाद है पॉइंट चार, पॉइंट पाँच और पॉइंट छः, पॉइंट पाँच और पॉइंट छः। यह जो है मान मान जो है आपको सभी दे रखे हैं। ठीक है दोस्तों, ये दे रखा है। इसके बाद एफ का मान आपको दे रखा है तीस, साठ, बीस, चालीस, बीस, चालीस, दस और पचास। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है आपने लिख लिया, ये जो है आपको सवाल में दे रखा था, आपको सवाल में लिख गया होगा। अब हम क्या करेंगे, पहले तो आपने x और f तो निकाल लिए, मतलब लिख लिए। अब जो है आप x और f से क्या निकालोगे, f डॉट एक्स। क्या निकालोगे, f डॉट एक्स। ठीक है दोस्तों, f डॉट एक्स क्या है ये आपको पता चल गया है कि f डॉट एक्स आपका f और x का गुणा है। अब इसमें बात ये आती है, देखिए दोस्तों मैंने इसमें सवाल आपको ये क्यों कर रहा है मैं ये बताता हूँ। बात इसमें यहाँ आके अटक जाती है कि आप जो है इसका गुणा कैसे करोगे। अब बहुत से जो है समझदार बच्चे होंगे वो क्या करेंगे कि पीछे जाएंगे, यदि आप एग्जाम में बैठे हो तो पीछे रफ पेज जो होता है वहाँ पे जाएंगे और जैसे कि आपने लिख लिया तीस, क्या लिख लिया तीस, और लिख लिया पॉइंट एक, और इन दोनों का जो है वो गुणा करेंगे तो बाद में जो भी गुणा आएंगे वो यहाँ पे जो है वो लिख लेंगे। ठीक है दोस्तों, अच्छी बात है, सही तरीके से आप कह रहे हो, इसमें कोई दोहराई नहीं है। लेकिन जो है ये सोचिए कि इस तरीके से आप एक एक गुणा करते जाएंगे, करने जाएंगे तो आपका दो या तीन नंबर का सवाल जो है कितना टाइम ले लेगा। इस के चक्कर में आप जो है अपना दूसरे जो सवाल होंगे पेपर में वो मिस कर दोगे। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ रही होगी। तो इस इस जैसे सवालों को कैसे करना फटाफट, मैं आपको जो है ऐसे ट्रिक बताऊंगा जिसमें जो है आपको पेन भी चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इनको गुणा करने की। ठीक है दोस्तों, बस आपको पहाड़े जो पहाड़ी जो होते हैं, टेबल्स होती है, वो आपको आने चाहिए। अब होगा क्या, देखिए किस तरीके से करना है, इसलिए मैं मैंने इस सवाल को करवाया है। देखिए दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ पे कितना है पॉइंट एक और यहाँ पे है तीस, इन दोनों का गुणा ही तो करना है ना। तो आप पॉइंट एक को भूल जाइए, पॉइंट को भूल जाइए, कितना यहाँ पे एक, एक को तीस से गुणा कीजिए कितना जाएगा तीस। ठीक है दोस्तों, कितना आ गया तीस, सिंपल सी बात है, तीस आ गया। अब आप ये देखिए कि पॉइंट के बाद कितनी संख्या है, पॉइंट के बाद एक संख्या ना, संख्या एक है तो आप एक पीछे से एक जीरो को हटा लीजिए, ये आपने हटा लिया तो आपका जो आंसर आ गया तीन। तो यहाँ पे जो है इन दोनों का गुणा से आंसर कितना आ गया है तीन। सिंपल सी बात है ना, पेन भी आपने नहीं चलाई, बस लिखने के लिए पेन चलाई है। अब आप यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे कितना पॉइंट दो, पॉइंट दो को जो है आपको साठ से गुणा करना है। पॉइंट को भूल जाइए, सिर्फ दो को साठ से गुणा कीजिए, कितना जाएगा एक सौ और बीस। ठीक है दोस्तों, कितना जाएगा एक सौ बीस। अब एक सौ बीस आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे पॉइंट के बाद कितनी संख्या है, यहाँ पे भी एक संख्या है, तो पीछे से एक जीरो को जो है आप हटा लीजिए, एक जीरो को हटा लिए तो यहाँ पे आ गया आपके पास बारह आ गया। ठीक है, अच्छी बात है, बारह आ गया। अब जो है यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे कितना पॉइंट तीन को किससे गुणा करना है बीस से, मतलब अब पॉइंट के बाद कितनी संख्या है, पॉइंट को भूल जाइए पहले तो आप आप सिर्फ तीन को बीस से गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा, साठ। ठीक है दोस्तों, ये आपके पास आ गया साठ। अब क्या करना है कि पॉइंट के बाद संख्या कितनी है, एक संख्या है तो एक जीरो को जो है आप यहाँ पे हटा लोगे तो एक जीरो को हटा लिया तो छः आ गया। इसी तरीके से चार को चालीस से गुणा करोगे तो कितना आ जाता है, चार सौ सोलह, एक सौ साठ आ जाएगा। ये आ गया एक सौ साठ और यहाँ पे पॉइंट के बाद एक संख्या तो एक जीरो को हटा लोगे तो ये आपने काम कर लिया। यहाँ पे पाँच को दस से गुणा करोगे तो पचास आ जाएगा, ये आ गया पचास। इसके बाद पॉइंट के बाद एक संख्या है तो एक संख्या को जो है आप हटा लोगे पीछे से, ये आपने कर लिया। यहाँ पे भी जो है छः को पचास से गुणा करोगे तो आ जा आपके पास क्या आ जाएगा, तीन सौ, ये आपके पास आ गया। अब आपके पास यहाँ पे पॉइंट के बाद एक संख्या थी तो यहाँ पे आप एक जीरो को हटा लोगे। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है आपका काम हो गया है। अब मैंने तो जो है इस तरीके से किया था कि बोर्ड में मैं मिटा सकता हूँ, लेकिन आपको सोचना है कि जैसे कि पॉइंट एक को तीन से गुणा किया तो आ जाएगा तीस। अब तीस में यहाँ पे पॉइंट के बाद एक संख्या है तो पीछे से एक जीरो हट जाएगा तो तीन बच गया, तो तीन आपको लिखना है। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आई होगी। तो इस तरीके से जो है आप कर सकते हो। तो ये आपके पास एफ डॉट एक्स आ गया। अब ये भी, ये सब कुछ जो मैंने किया है ना, वो सब किसका कमाल है, वो सब कमाल है आपके बेसिक मैथ का। अब बेसिक मैथ आपको कितनी आती है कितनी नहीं आती वो मुझे पता नहीं, लेकिन मैंने जो है यहाँ पे हमने मतलब डिस्कस करके ये आपके लिए डिसाइड किया है कि आपके लिए जो बेसिक मैथ का पूरा कोर्स है ना, वो कोर्स जो है हम आपके लिए यहाँ पे लेके आए हैं। उस कोर्स में इस तरीके की बहुत सी ट्रिक होगी और बहुत सी आपकी बेसिक मैथ होगी जिससे आप अपनी सामान्य लाइफ में भी उसको यूज़ करके जो है वो मैथ को और भी आसान कर सकते हो। और स्पेशली बोर्ड में आपके सत्तरवीं प्रश्नमाला होगी, सोलहवीं होगी, पंद्रहवीं होगी, उसमें तो इस बेसिक मैथ का बहुत से यूज आएगा। ठीक है दोस्तों, किस तरीके से आएगा वो मैं थोड़े बहुत आपको बताते ही चलूँगा। अब यहाँ पे आपके पास एफ आ गया और एफ डॉट एक्स आ गया। बस आप अब सिग्मा निकाल लीजिए। सिग्मा मतलब एफ डॉट एक्स को जोड़ लीजिए, कितना जाएगा देखिए, तीन और बारह पंद्रह और सोलह, पंद्रह और छः कितना हो गया आपका इक्कीस, इक्कीस और सोलह कितना हो गया सत्ताईस और सैंतीस, सैंतीस और आपका पाँच जो कितना हो गया बयालीस, बयालीस और तीस जो है आपका कितना हो जाएगा बहत्तर, ये आपके पास आ गया। अब इसे जो है आप एक बार जोड़ोगे तो तीस और साठ नब्बे और बीस एक सौ दस, एक सौ दस और चालीस, डेढ़ सौ और दस एक सौ साठ और आपका पचास, एक सौ साठ और पचास जो है आपका कितना हो जाएगा चार, एक सौ साठ और पचास दो सौ और दस, ये जो है आपके पास आ गया। अब आपके पास इन सभी का जोड़ आ गया, एफ डॉट एक्स का जोड़ आ गया और एफ का जोड़ आ गया, मतलब सिग्मा एफ डॉट एक्स आ गया और सिग्मा एफ आ गया। तो बस आपको लिखना है चूंकि समांतर माध्य, समांतर माध्य X bar is equal to sigma F dot X, sigma F dot X बट्टे सिग्मा एफ। ठीक है दोस्तों, तो अब जो है आप एक्स बार का मान यहाँ से निकाल लोगे। F dot sigma F dot X का मान यहाँ से आपको कितना मिल रहा है बहत्तर, आप यहाँ पे लिख लोगे बहत्तर अपॉन सिग्मा एफ का मान आपको कितना मिला है दो सौ और दस, ये जो है आपको मिल गया। ठीक है दोस्तों, तो आप जो है अब आपको भाग देना है। अब भाग देने में बहुत बड़ी मुश्किल आ गई। देखिए दोस्तों, या तो जो है ऐसे सवाल को ऐसे जब कैलकुलेशन आपके पास आएगी तो ऐसी कैलकुलेशन में मतलब ऐसा भाग आप देने जाओगे तो आपके कम से कम पाँच मिनट तो इस भाग में खराब हो जाएगी एग्जैक्ट मान निकालने में। तो ऐसे मान आप किस तरीके से कैसे निकालोगे, बहुत ही मतलब टफ होने वाला। तो बेसिक मैथ यही पे काम आती है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब जो है देखिए बेसिक मैथ यदि आपके मैथ स्ट्रांग है बेसिक की, तो आप क्या करोगे, यहाँ से एक जीरो है ना उसको उठाओ, उठा के जो है आपने जेब में डाल दो, ये आपने डाल लिया, काम हो गया, जेब में डाला है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे बहत्तर और इक्कीस को जो है आप तीन से काट लो, तो तीन से काटोगे तो तीन दूनी छः, तीन चौके बारह, और यहाँ पे कितना हो गया तीन सत्ते इक्कीस, ये आपका काम हो गया। तो x bar is equal to चौबीस बटे सात। अब चौबीस में आप सात का तो भाग दे ही सकते हो, तो चौबीस में सात का भाग दिया तो कितना आ जाएगा देखिए दोस्तों सात या इक्कीस, ठीक है दोस्तों। अब चौबीस में से इक्कीस करें तो आपका बच गया तीन, अब पॉइंट लगा लिए तो आपके पास हो गए तीस, तो सात चौके अट्ठाईस, चार बाई अट्ठाईस, अब तीस में से अट्ठाईस के तो दो बच्चे तो सात दूनी चौदह, समथिंग कुछ तीन पॉइंट चार दो आएंगे। अब आपके पास ये मान आ गया एक्स बार का तीन पॉइंट चार दो। लेकिन आपको ये नहीं बोलना है कि आपने जो एक जीरो लिया था ना वो अपनी जेब में डाला है ना, तो वो वापस यहाँ पे रखना पड़ेगा, कीमत चुकानी पड़ेगी। तो जीरो जो है आपने वापस रख लिया, लेकिन जीरो की एक आदत है, इसकी क्या आदत है कि यह हमेशा अपने दोस्तों के साथ ही चलता है, मतलब इसको किसी न किसी का साथ ही चाहिए। अब साथ चाहिए इसका मतलब क्या है कि यह यदि किसी का साथ होगा तभी यह अकेला है, अकेला मतलब यह रह नहीं सकता है। तो जब भी आपको मतलब सिंपली जीरो का रखते हो ना तो उसके सामने आपको एक को एक तो जो है रख ही देने का है, ठीक है दोस्तों। जैसे कि मान लो आपने दो जीरो रख लिए, दो जीरो रखने का मतलब इसके आगे एक तो है ही, तीन जीरो रख लिए इसका मतलब क्या है कि इसके आगे एक तो है ही, दो जीरो का मतलब सौ हो गया, तीन जीरो का मतलब कितना हो गया हज़ार हो गया। मतलब जो है मैं ये बेसिक से ठीक है, वो जो बेसिक मैथ में पूरा आपको समझाया जाएगा कि क्यों इसमें एक को ही रखा जाता है, दो तीन चार पाँच को क्यों नहीं रखा जाता, ठीक है दोस्तों। तो ये जो है आपने रख लिया। अब आपको दस का भाग देना है। अब दस का भाग जो है बहुत ही ईजी होता है, सबसे ईजी भाग दस का ही होता है। क्या होता है कि यहाँ पे एक के बाद कौन कितने जीरो, एक ही जीरो है ना, एक जीरो मतलब इस पॉइंट को एक संख्या से आगे खिसका दो, तो जब आप आगे खिसकाओगे तो एक्स बार का मान कितना जाएगा जीरो पॉइंट तीन चार दो। तो ये आपके जो है एक्स का मान हो गया। यहाँ पे एक्स बार समांतर माध्य का जो आपका मान है वो कितना आ गया जीरो पॉइंट तीन चार दो। यह जो है आपके समांतर माध्य का मान हो गया, ठीक है दोस्तों। यह तीसरा प्रश्न है। इसमें जो है देखिए बात वही है, समांतर माध्य आपको निकालना है, इसका फॉर्मूला है sigma F dot X upon sigma F, लेकिन इसमें कैलकुलेशन ऐसे थे जिसमें मैंने आपको यहाँ पे टाइम लेके समझाया है, क्या समझाया, किस तरीके से समझाया, ये बात जो है आपको समझ में आ चुकी होगी। बाकी है सिंपली जोड़ गुणा करना है, गुणा करके जोड़ करना है, जोड़ करके वापस करने है यहाँ पे भाग, भाग करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन किस तरीके से कितनी आसानी से आप कर सकते हो ये बताता है कि आपकी मैथ कितनी स्ट्रांग है, ठीक है दोस्तों। तो एक बार इस तीसरे सवाल को उतार लीजिए। इसके बाद आपका चौथा सवाल है, जो कि बिल्कुल ही इस तीसरे सवाल जैसा है। ठीक है दोस्तों, तो उसको भी जो है आपको करना है। तो मैं आपको दूसरा और चौथा सवाल होमवर्क में दे रहा हूँ, वो जो है आपको इस जो आपकी ये क्लास एंड होगी उसके एंड में जो है मैं आपको ये बता दूंगा। ठीक है दोस्तों, आपको जो है वो सवाल दिख जाएंगे, जो जो होमवर्क में है वो आपको सवाल करने हैं। ठीक है दोस्तों, तो चार सवाल नंबर चार तक आपके डिस्कस हो गए हैं। अब हम हल करेंगे सवाल नंबर पाँच। ठीक है दोस्तों, तो सवाल नंबर पाँच कैसा है, किस तरीके का है, उसे जो है अब हम देखते हैं। तो दोस्तों अब हम पाँचवां सवाल हल करते हैं। देखिए दोस्तों, पाँचवां सवाल आपको जो है बोर्ड पर देखा होगा। पाँचवें सवाल में जो है आपको एफ और एक्स न देते हुए कुछ नाम से दे दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, कुछ एक पद से दे दिए गए, जैसे कि आपको एक बोला है कि बच्चों की संख्या और नीचे लिखा है कि परिवारों की संख्या। ठीक है दोस्तों, तो ये जो है आपको सवाल दिख रहा होगा। पहले जो है मैं एक बार इसे लिख लेता हूँ, इसके बाद जो है हम इसे देखते हैं। देखिए आपको क्या बोला है, सबसे पहले लिखा है बच्चों की संख्या। ठीक है दोस्तों, तो हम लिख लेते हैं बच्चों की संख्या। पाँचवां सवाल है, आपको बोला है बच्चों की संख्या, बच्चों की संख्या, ये आपने लिखा। अब यहाँ पे जो है साइड में जो है आपको लिखा है, आपको यहाँ पे बोला है कि परिवारों, परिवारों की संख्या। ठीक है दोस्तों, ये आपने जो है वो लिख लिया। अब देखिए दोस्तों, बच्चों की संख्या में पहला है एक, इसके बाद दो तीन छः तक है, दो तीन चार पाँच और छः। इसके बाद जो है मैं यहाँ पे लाइनिंग कर लेता हूँ। इसके बाद परिवारों की संख्या में देखिए क्या क्या है। परिवारों की संख्या में है आपका पैंतालीस, इसके बाद है आपका पच्चीस, इसके बाद है आपका उन्नीस, उन्नीस के बाद है आपका आठ, आठ के बाद है आपका दो और फिर एक। ठीक है दोस्तों, ये जो है आपको दे दी गई। ये सवाल जो है आपको दिख रहा होगा। अब खास बात क्या है देखिए दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम वाली बात यह है कि आपको ये तो नाम तो दे दिए गए हैं, लेकिन आपको इसका जो है वो समांतर माध्य का फॉर्मूला भी पता है कि समांतर माध्य x bar is equal to sigma F dot x upon sigma F. ठीक है दोस्तों, ये भी आप बात समझ में आती है, लेकिन डाउट आपको यहाँ पे आ रहा होगा कि कौन सा एफ है और कौन सा एक्स है। ये बात जो है समझने लायक है ना कि कौन सा एक्स है इसमें से और कौन सा एफ है, क्योंकि हमें यही पता नहीं है तो हम एफ और एक्स निकालेंगे कैसे। ठीक है दोस्तों, तो इसमें जो है आपको एक मैं बात बताता हूँ कि हमेशा यदि आपको कुछ इस तरीके के देखने को मिले ना, तो हमें हमेशा आपको यही ध्यान रखना है कि जो आपके पहला स्तंभ है, पहला आपका रो होता है ना, पहला स्तंभ कह लो, वो हमेशा आपका हमेशा और हमेशा आपका क्या रहेगा, एक्स। ठीक है दोस्तों, चाहे ऐसे उधर हो या चाहे ऐसे टेढ़ा हो। ठीक है दोस्तों, हमेशा पहला स्तंभ एक्स रहेगा और दूसरा स्तंभ हमेशा आपका एफ ही रहेगा। ये बात जो है आपको समझनी है। ये बात आपने समझ ली तो बस आपका काम हो गया। अब यहाँ पे कुछ भी दे रखा है उससे आपको मतलब नहीं है, एक्स और एफ से जो है आपको मतलब है। तो आपको एक्स मिल गया, एफ मिल गया, तो अब जो है आप आसानी से एफ डॉट एक्स जो है वो निकाल सकते हो, आसानी से निकाल सकते हो, इसमें कुछ बात नहीं है। कैसे निकालो, देखिए पैंतालीस और एक का गुणा किया तो आपको जो है वो कितना आएगा, पैंतालीस।
इसके बाद पच्चीस और दो का गुणा किया तो पचास आ गया। इसके बाद उन्नीस और तीन का गुणा किया तो कितना आ जाएगा, सत्ताईस, एट्टी सेवन आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, एट्टी सेवन ही आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये आपने सॉरी उन्नीस सौ तीन का आप जब गुणा करोगे तो देखिए फिफ्टी सेवन आ जाएगा, सॉरी फिफ्टी सेवन आ जाएगा। इसके बाद जो है आपका आठ और चार का गुणा करोगे तो बत्तीस आ गया। इसके बाद दो और पाँच का गुणा करोगे तो दस आ जाएगा और एक और छः का गुणा करोगे तो आपका आ जाएगा छः। यह जो है आपने निकाल लिया। बात जो समझ में आ चुकी होगी आपने एफ और एक्स का जो है क्या किया है, गुणा किया है। अब जो है आपको जोड़ना है, सिग्मा निकालना है। सिग्मा भी आप जो है साथ ही साथ निकाल लीजिए। देखिए सिग्मा निकालोगे तो इन सबको एक बार आप जोड़ लीजिए। देखिए पाँच और सात कितना हो गया बारह, बारह और दो कितना हो गया आपका चौदह, और छः कितना हो गया आपका बीस। ठीक है दोस्तों, बीस का जीरो हासिल दो, दो और चार छः, छः और पाँच कितना हो गया आपका ग्यारह और पाँच सोलह, सोलह और वापस तीन कितना हो गया उन्नीस और एक बीस हो गए, तो ये आपके आगे दो सौ। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों पैंतालीस और पच्चीस जो है कितना हो जाएगा आपके सत्तर हो जाएंगे। इसके बाद सत्तर और उन्नीस कितने हो गए आपके, हो गए आपका अस्सी नब्बे सौ और एक सौ दस हो गए। ठीक है दोस्तों, कितने हो गए एक सौ और दस। ये जो है आपका काम हो गया। ये बात जो है आपने कर ली, मतलब सिग्मा एफ भी निकाल लिया आपने और सिग्मा एफ डॉट एक्स भी निकाल लिया। अब दोस्तों मैं यहाँ पे आपको एक बात और बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, आप क्या क्या एग्जाम में गलती कर सकते हो वो मैं सब आपको यहाँ पे बताते चल रहा हूँ। इसके बाद भी जो है आपकी, इसके बाद क्या आपका गलती करने की गुंजाइश जो है बहुत कम हो जाएगी। ज़्यादातर बच्चे जो है वो क्या करते हैं, जैसे कि देखिए यहाँ पे एक प्रॉब्लम हमेशा सब बच्चों के साथ रहती है, जैसे कि पैंतालीस था ना ये, जैसे कि मान लो बीस था, दो तो बीस था, इसके बाद वो आ गया दो, तो उसमें दो ऐसे लिख लेंगे। इसके बाद आगे मान लो तीन सौ, तो तीन सौ ऐसे लिखेंगे। कुछ एक का लिखेंगे, कैसे लिखेंगे तीन सौ, या फिर मान लो आपके आगे पचास, तो कुछ एक पचास ऐसे लिखेंगे। इसके बाद आगे मान लो पॉइंट पाँच आ गया, कितना आ गया पॉइंट पाँच, तो पॉइंट पाँच कैसे लिखेंगे पता है, जीरो पॉइंट पाँच ऐसे लिखेंगे। इस तरीके से उनका जोड़ने का नजरिया होता है, मतलब इस तरीके से वो जोड़ते हैं। मान लो इसको इन्होंने सही भी लिख लिया कि थोड़ा बहुत जानकार बच्चा था तो उसने ऐसे लिख लिया कि जीरो पॉइंट पाँच, फिर भी जो है इसने जो है यहाँ पर जो है बहुत सारी गलती कर ली है। अब क्या गलती की है देखिए दोस्तों, आपको देखा होगा कि ये जो दो है ना, इस दो को इसने लिखा कहाँ पे, यहाँ पे लिखा है इस वाली लाइन में, जबकि आपको पता है कि जो आपकी संख्या होती है उसमें इकाई दहाई सैकड़ा से चलता है। अब जब आप जोड़ करते हो ना तो इकाई वाले अंक जो है हमेशा इकाई वाले अंक का जो स्थान होता है वहीं पर लिखे जाते हैं। जैसे कि दो ये इकाई वाला अंक है ना, तो इसको जो हम यहाँ पर ही लिखेंगे। अब यहाँ पर लिखेंगे तो इस हिसाब से जो है आपको जोड़ना पड़ेगा कि यहाँ पे पॉइंट पाँच, यहाँ पे दो आ जाएंगे और यहाँ पे आ जाएंगे सात और यहाँ पे आ जाएंगे तीन, तो ऐसे दो तीन सौ बहत्तर पॉइंट पाँच आ जाएंगे। अब यदि आप दो को यहाँ पे ले रहे हो तो, तो आपका जो है यहाँ पे कुछ अलग ही हो जाएगा, तीन सौ नब्बे पॉइंट पाँच आता। तो यह बात जो है आपको सोचनी है कि इकाई वाले अंक इकाई वाले अंकों के स्थान पर भी और दहाई वाले अंक दहाई वाले अंकों के स्थान पर भी, क्योंकि जल्दीबाजी में हम जो है ये गलती अक्सर कर लेते हैं, तो इस बात का भी जो है आपको ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका सिग्मा एफ एक्स आ गया और सिग्मा एफ बी आ गया। तो अब आप लिखोगे समांतर माध्य X bar is equal to sigma F dot X बटे सिग्मा एफ। ठीक है दोस्तों, अब सिग्मा एफ डॉट एक्स आपको मिल गया है 200, ये आपका है 200 बटे सिग्मा एफ जो है आपको कितना मिला है 110, तो ये आप लिख लो 110। ठीक है दोस्तों, ये आपने लिख लिया 110। अब जो है आपको इसमें भाग देना है। अब भाग देने में भी इसमें जो है बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ट्रिक क्या है देखिए, आपको जो है वो क्या करना है कि यहाँ पे 110 है और यहाँ पे 200 है ना, तो जो ये जो पीछे वाले जीरो है ना वो मुक्त रूप से जीरो है। मुक्त रूप से मतलब किनारे वाले जीरो है। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों जीरो ऐसे तो हो नहीं सकते, ऐसे तो हम लिखते नहीं है। ठीक है दोस्तों, जीरो या तो ऐसे होंगे किसी के बीच में होंगे या फिर ऐसे किनारे पे होंगे, इस तरीके से कुछ होंगे जीरो। ठीक है दोस्तों, जीरो जो है या तो बीच में होंगे या फिर किनारे पे हो सकते हैं। तो ये आपके किनारे पे है। तो जो किनारे वाले जीरो होते हैं ना उनको जो है हम यहाँ पे उठा कर जो जेब में डाल सकते हैं या फिर जो है वो उनको काट भी सकते हैं। कैसे काट सकते हैं देखिए, ये भी किनारे वाला जीरो, ये भी किनारे वाला जीरो, तो इसको जो है एक जीरो से एक जीरो आप काट सकते हो। तो एक जीरो से एक जीरो काट लिया, बिल्कुल काट लिया, अब वो उसका नाम निशान तक नहीं है। तो अब आपके पास बचे है बीस और ग्यारह, बीस में ग्यारह का भाग देना है तो एक पॉइंट समथिंग जो है कुछ आपके पास आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो जब बीस में आप ग्यारह का भाग देंगे तो एक पॉइंट कितना जाएगा, नौ, तो एक पॉइंट समथिंग आपका आ जाएगा, आठ के समथिंग आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। तो इस तरीके से इस पाँचवें सवाल को करना है, बहुत ही ईजी है। बस आपको ये समझना था कि एफ कौन सा होगा और एक्स यहाँ पे कौन सा होगा, ये दोनों आपने समझ लिए। इसके बाद जो है आपको समांतर माध्य वाला फॉर्मूला लगा के ईजिली करना ही है। बस आपको ये बात ध्यान रखनी है कि जब आप यहाँ पे लिखते हो तो इकाई वाले अंक इकाई वाले अंकों के स्थान पर, दाएं वाले अंक दाएं वाले अंकों के स्थान पर, कुछ इस तरीके से सिस्टमेटिक जोड़ बाकी आपको करनी है। ठीक है दोस्तों, बाकी सब तो जो है आप समझ गए होंगे। तो इस पाँचवें सवाल को एक बार उतार लो। इसके बाद जो है छठा सवाल सेम यही है, उसमें कुछ इसके जगह पर किलो वाला मतलब कुछ ऐसा केजी वाला कुछ अलग से मान नाम लिख रखे है, बाकी है सेम इसी के जैसा। तो वो सवाल भी जो है आपको खुद को करना है, मतलब वो सवाल आपका होमवर्क है। ठीक है दोस्तों, तो होमवर्क में जो है आपको तीन सवाल दे दे दिए गए हैं, दूसरा सवाल, चौथा सवाल और छठा सवाल, दूसरा, चौथा, छठा, ये तीनों सवाल जो है आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। इन तीनों सवालों को आपको करना है और इसका क्या आंसर होता है, क्या मान आता है, वो आपको कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर हमें बताना है, जिससे हमें भी पता चलेगा कि आपने कितना काम किया और कितना नहीं किया है। हमारे साथ साथ दूसरों को भी पता चलेगा कि मतलब बहुत से बच्चे को डाउट होता है कि इसका क्या आंसर, इसका क्या आंसर, सही आंसर क्या है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएंगे तो दूसरों को भी जो है वो अवश्य ही जरूर पता लगेगा। तो ये आपके छह सवाल हो गए। इसके बाद जो है हम आगे कंटिन्यू करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आपके जो है छः तक सवाल जो है आपके कंप्लीट हो चुके हैं। तीन सवाल मैंने कहा है और तीन सवाल जो है वो आपको करना है। अब इसका आगे आपका सवाल है सवाल नंबर सातवां और आठवां, ये दोनों ही इंपॉर्टेंट और आपके एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट है। तो इन दोनों सवालों को जो है हम अगले वीडियो में स्टार्ट में अच्छे से डिस्कस करेंगे और जो है आगे आपकी प्रश्नमाला है 17.3 जो कि सेम इसके जैसी है, तो उसको जो भी है हम फटाफट कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आपके जो है आज के तीन सवाल होमवर्क रहे और आपका सातवां आठवां सवाल है उसको हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये दोनों सवाल मोस्ट है। ठीक है दोस्तों, तो यदि ये आपको वीडियो आज का वीडियो जो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर लीजिए और साथ ही साथ जो है वो आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, इसलिए जो जिससे जो है आपको जो जो अपडेट आती रहती है वो जो है आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे और जो क्लास लगती है उसकी भी जो है आपको जानकारी मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है कि आप पढ़ रहे होंगे, आगे बढ़ रहे होंगे और जो है अपनी जो आपने जो टारगेट तय किया, आपने जो आपने जो लक्ष्य निर्धारित किया है उसके लिए जो है आप निरंतर अपनी मेहनत कर रहे होंगे। ठीक है दोस्तों, तो पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you दोस्तों।